Hello everyone, welcome to Mind Boosting Classes. आज इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स का थर्टी सेवन्थ डे है, यानी सैंतीसवां दिन है। इससे पहले डे वन से लेकर के डे थर्टी सिक्स तक ऑलरेडी वीडियोस हैं इस कोर्स की। अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगी प्लेलिस्ट की, आप जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए आज अपना थर्टी सेवन्थ डे स्टार्ट करते हैं। इसमें हम encouragement, प्रोत्साहन के कुछ वाक्य देखने वाले हैं। पहला वाक्य है, विश्वास रखिए, रेस्ट एश्योर्ड। चिंता मत करो, स्टॉप वरिंग। बच्चों की तरह मत रो, डोंट क्राई लाइक चिल्ड्रन। तुम्हें चिंता किस बात की है, व्हाट्स बॉदरिंग यू। मेरी चिंता ना करो, डोंट वरी अबाउट मी। डरो मत, डोंट बी स्केयर्ड। फिक्र की कोई बात नहीं, there is no need to worry. मुझे उसकी परवाह नहीं, I am not bothered about it. कोई कठिनाई ना हो तो पूछिए, कोई कठिनाई हो तो पूछिए, ठीक है। तो इसको आप बोलेंगे you can ask me if there is any difficulty. किस चीज़ की ज़रूरत पड़े वह ले जाना, किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े वो आप लेकर जा सकते हैं। इस सेंटेंस में बोला गया है जिस चीज़ की ज़रूरत पड़े वह ले जाना, तो take whatever you need. Whatever मतलब जो भी चीज़, टेक वट एवर यू नीड। आप फिजूल परेशान हो रहे हैं, you are unnecessarily worried. You are unnecessarily worried. Unnecessarily का मतलब है बेफिजूल में, मतलब फिजूल में ही आप परेशान हो रहे हैं। वरीड का मतलब परेशान। मुझे आप पर गर्व है, I am proud of you. हिचकिचाओ मत, हिचकिचाओ को बोलते हैं हेजिटेट। डोंट हेजिटेट, हिचकिचाओ मत। कोई हर्ज नहीं, इट डजेंट मैटर। अब सांत्वना देते हैं जब हम किसी को consolation के सेंटेंसेस। बड़े अफसोस की बात है, इट्स अ पिटी या फिर इट्स वेरी सैड। उसे सांत्वना मत दो, कॉन्सो सॉरी उसे सांत्वना दो तो कंसोल हिम, ठीक है, कंसोल हिम, कंसोल करना मतलब हम उसे सांत्वना दे रहे हैं। संसार का कुछ ऐसा ही नियम है, दैट्स द वे थिंग्स आर। ईश्वर की यही इच्छा थी, इट वॉज गो गॉड्स विल। गॉड्स विल का मतलब उन्हीं की इच्छा थी, भगवान की ही इच्छा थी। जिस कष्ट का इलाज नहीं हो सकता उसे सहना ही पड़ता है। What can not be cured must be endured, ठीक है। What can not be cured मतलब जिसका कोई भी इलाज नहीं हो सकता, मस्ट बी एंड्योर्ड, उसको सहना ही पड़ता है। ईश्वर पर भरोसा रखो, संकट टल जाएगा। Have faith in God, misfortune will pass. ईश्वर तुम्हें इस गहरे धक्के को सहन करने की शक्ति दे। May God give you strength to bear this terrible blow. उसके बाद बाईसवां वाक्य है, हम अपनी संवेदना प्रकट करते हैं। वी ऑफर our condolences.
हम उसके पिता के देहांत पर दुखी हैं। We are deeply grieved at the death of her father. We are deeply grieved at the death of her father. उसके बाद आगे नाराज़गी, annoyance के कुछ सेंटेंसेस हैं, उन्हें देखेंगे। आप अभी तक कामों में क्यों नहीं लगे? वाई हैवंट यू बिगन या फिर स्टार्टेड द वर्क येट। आप मेरी बात को क्यों काटते हैं? Why you contradict me, why you contradict me, why you contradict me. आप मेरी बात को क्यों काटते हैं? आप मेरी ओर क्यों घूरते हैं? Why do you stare at me, stare at me. आप बेकार गुस्सा हो रहे हैं। You are angry for nothing. दूसरे तरीके से आप सेंटेंस को बोल सकते हो, you are unnecessarily getting annoyed. तुम बेकार में समय खोते हो। You just waste your time, yes you simply waste your time. किसका दोष है? Who is to blame. क्या मैंने आपको चोट पहुंचाई है? क्या मैंने आपको चोट पहुंचाई है? Have I hurt you, have I hurt you. कैसे शर्म की बात है? What a shame. शर्म की बात है, what a shame. मैं यह विश्वास नहीं कर सका कि तुम ईमानदार नहीं हो। I couldn't believe that you are not an honest person. मैं किसका विश्वास करूं? Whom can I trust, whom can I trust. यह मेरा कसूर नहीं था। It was not my fault. दरअसल ऐसा गलती से हो गया। Actually it was done by mistake. उसकी नाक में दम कर रखा है। He is a nuisance. उसने मेरे विश्वास को ठेस पहुंचाई। He has let me down, he has let me down. मुझे उससे चिढ़ आती है। He irritates me. उसने मुझे धोखा दिया। He has betrayed me या फिर he has cheated me. अब कुछ affection यानी स्नेह प्रशंसा के वाक्य। तुमने बड़े साहस का काम किया है। That was very brave of you. शाबाश, वेल डन। उसके जगह आप गुड शो भी बोल सकते हो, कीप इट अप भी बोल सकते हो। तो शाबाश को keep it up, good show, well done में से आप कुछ भी बोल सकते हैं। कमाल कर दिया, दैट्स वंडरफुल। तुम्हारा काम तारीफ के काबिल है। Your work is praiseworthy, your work, work is praiseworthy यानी तारीफ के काबिल है, काबिल तारीफ है। तुम कितने अच्छे हो, यू आर सो नाइस या फिर हाउ नाइस यू आर। आपने मेरी बड़ी सहायता की। You have been a great help to me.
तो ये कुछ वाक्य थे। अब इसमें डोंट बी अफ्रेड में डोंट दो शब्दों के मेल से बना है। डोंट बना है डू और नॉट से, उसको हम डोंट इस तरीके से भी लिखते हैं, डू प्लस नॉट से डोंट बन जाता है। यह दिखाने के लिए नॉट का ओ लुप्त करके उसके स्थान पर एपोस्ट्रॉफी लगा देते हैं। जैसे आप देख ही रहे हैं यहाँ ओ की जगह एपोस्ट्रॉफी लगा दिया गया है। वॉन्ट बनता है वू और नॉट से, अब मतलब वू और नॉट से नहीं बनता। देखो वू तो कोई वर्ड ही नहीं है ना, वू नॉट से नहीं बनता वॉन्ट। वॉन्ट पता है कैसे बनता है? विल और नॉट से। वॉन्ट बनता है आपका विल और नॉट से। जैसे देखो डोंट तो आपने डू और नॉट देख लिया, अब अगर डोंट डू और नॉट से बनता है तो ज़रूरी नहीं है वॉन्ट भी वू और नॉट से बने। वू क्या होता है तो उसकी जगह विल आ जाएगा। वॉन्ट बनता है विल और नॉट से। इस प्रकार इन शब्दों की बनावट का कोई एक नियम नहीं है। हाँ, नॉट का सदा एन की जगह मतलब ओ की जगह एपोस्ट्रॉफी आ जाता है और इस तरीके से लिखा जाता है। इसी प्रकार कांट कैन नॉट का संक्षिप्त रूप है रूप है। कैन नॉट को हम शॉर्ट में कांट ऐसे लिखते हैं और बोलते भी हैं। याद रखिए कि यद्यपि कैन नॉट का अर्थ कैन और नॉट है, परंतु इसे अधिकतर एक ही शब्द के रूप में लिखा जाता है। जैसे कैन और नॉट, कैन नॉट का अर्थ होता है कैन और नॉट, तो कैन और नॉट को अलग अलग ना लिखकर आप कैन नॉट एक साथ ही मिला करके लिख सकते हैं, अलग अलग कैन और नॉट नहीं। इसी प्रकार बने कुछ और शब्द प्रचलित निम्नलिखित हैं। कुछ और प्रचलित शब्द दे रखे हैं, जैसे डजंट, डजंट बनता है डज और नॉट से, शांट बनता है शेल प्लस नॉट से, वुडंट बनता है वुड और नॉट से, आरंट बनता है आर प्लस नॉट से, वरंट बनता है वर प्लस नॉट से, और कुडंट बनता है कुड प्लस नॉट से, शुडंट बनता है शुड प्लस नॉट से, नीडंट बनता है नीड प्लस नॉट से, डिडंट तो अभी हमने देखा डिड प्लस नॉट से, जैसे डोंट हमने देखा तो डिडंट भी डिड और नॉट से बनेगा। तो उपरोक्त शब्दों का उच्चारण पहले शब्द का पूरा उच्चारण करके नट लगाने से बनता है, नट लास्ट में बोलते हैं, जैसे डिड फिर नट, डिडंट, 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 तो आपने नट इस तरीके से लास्ट में बोला, एन एपोस्ट्रॉफी टी को हम एन नट नट ऐसे प्रोनाउंस करते हैं, तो डिडंट, जैसे वुडंट, कुडंट, शुडंट, निडंट आदि। ओके, तो ये सारे वाक्य थे और आई होप आज आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हुई होगी। आप इन वाक्यों को बार बार देखिए, पढ़िए और इन्हें समझने की कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस करते रहिए, हमारे कोर्स के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।